Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का मेरी आज की नई वीडियो में। तो दोस्तों आज मैं आपके लिए लेके आ गया हूँ एक बहुत ही बेहतरीन snacks की recipe, जिसको दोस्तों आप घर पर या रेस्टोरेंट में, होटल में कहीं भी बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं हम Korean honey chilli potato की recipe. सबसे दो, पहले दोस्तों आलू को आपको कुछ इस तरह से रफली कट कर लेना है। इसके बाद दोस्तों आलू को आपने हल्का सा बॉईल करना है, लगभग 80% बॉईल करना है दोस्तों। उसके बाद निकाल लेना है एक बर्तन में। पानी निकालने के बाद दोस्तों इसको आपने गर्मा गर्म करना है मैश। आप किसी और चीज़ से भी कर सकते हैं दोस्तों। मैंने गिलास की मदद से यहाँ पर इसको अच्छी तरह से मैश कर दिया है, देख सकते हैं कुछ इस तरह से। इसके बाद दोस्तों इसमें हमने ऐड करना है थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर और साथ में दोस्तों मैंने यहाँ पर डाला है इसमें कोरिएंडर। बहुत अच्छा फ्लेवर और बहुत अच्छा दिखने वाला है दोस्तों। आपको डो को अच्छी तरह से मसल के लगा लेना है और इसके बाद दोस्तों देख सकते हैं कुछ इस तरह से हमारा डो लग के हो चुका है तैयार। इसको दोस्तों तेल की मदद से गोल गोल से इस तरह से बाउल बना लेने हैं। आपको जितने भी पीस बनाने हैं दोस्तों आप उस हिसाब से बना सकते हैं। और एक बोतल की मदद से इसको देना है दोस्तों शेप। देख सकते हैं बहुत ही प्यारा शेप यहाँ पर आ चुका है, मशरूम शेप। आपको ऐसा लगेगा जैसे कि हम मशरूम खा रहे हो दोस्तों। और इसके बाद अब हमने दोस्तों इसको करना है हल्का सा ब्लांच। ब्लांच करने के लिए दोस्तों आपको एक बर्तन में थोड़ा सा सबसे पहले पानी को हल्का सा बॉईल कर लेना है। उसके बाद दोस्तों सारे पीस को इसमें ऐड कर देंगे। देख सकते हैं कुछ इस तरह से। जैसे जैसे दोस्तों हमारे ये पीस पानी में ऊपर तैरने लगे, आपको इसको दोस्तों निकाल के एक बर्तन में रख देना है। देख सकते हैं कुछ इस तरह से। इसके बाद दोस्तों आपको इसको करना है मीडियम टू हाई हीट में फ्राई। दोस्तों देख सकते हैं दोस्तों बहुत ही क्रंची और बहुत ही टेस्टी। चलिए दोस्तों अब हम इसके लिए तैयार करते हैं सॉस। पैन में आपको थोड़ी सी ऑयल डाल देना है, साथ में डाल देंगे दोस्तों थोड़ा सा जिंजर गार्लिक और साथ में दोस्तों मैंने इसमें कुछ वेजिटेबल्स भी ऐड किए हैं और थोड़ा सा डाल देंगे दोस्तों आप इसमें चिल्ली सॉस, थोड़ा सा डाल देंगे टोमेटो केचप और थोड़ा सा डाल देंगे दोस्तों इसमें आप सीजनिंग सॉल्ट पेपर और साथ में हनी। और उसके बाद दोस्तों इसको अच्छे से टॉस कर कर सर्व कर देंगे। कैसा लगा आपको वीडियो दोस्तों कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और ज़्यादा।